नमस्कार आप सभी को। और आज का ये वीडियो एक कॉम्बिनेशन के ऊपर मैं बना रही हूँ, सूर्य और शनि का कॉम्बिनेशन। और ये बड़ा ही एक स्ट्रॉन्ग कॉम्बिनेशन होता है जन्म पत्रिका के अंदर। और अगर कोई लेकर आया है ये कॉम्बिनेशन अपनी जन्म पत्रिका के अंदर, तो ये कुछ पुराने जन्मों के कुछ ऐसे कर्म हैं जो फादर के साथ में बहुत स्ट्रांगली अटैच होके इस जन्मा के अंदर आएंगे। तो सूर्य और शनि, यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिटेल में बात करूँगी कि डिग्री वाइज कितने क्लोज होते हैं तो इनका इम्पैक्ट क्या होता है, थोड़े से दूर होते हैं तो क्या इसका इम्पैक्ट होता है। तो डिग्री वाइज अगर ये बहुत ज़्यादा क्लोज है, अगर ये पाँच डिग्री के अंदर अंदर ये कॉम्बिनेशन सूर्य और शनि किसी भी भाव के अंदर अगर बैठा हुआ है तो ये पुत्र को और पिता को, इवन अगर कोई फीमेल डॉटर भी है या मतलब फादर है तो उनके साथ में भी ये कॉम्बिनेशन वैसे के वैसे ही काम करेगा। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अनबन रहती है उन दोनों के बीच में और काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट बना रहता है, विचारों के अंदर काफ़ी मतभेद रहते हैं, आपसी विचार कभी भी एक तरह पे वो लोग एक जगह पे आके कभी सोच नहीं पाते हैं और ईगो क्लैशेस भी उन दोनों के होते रहते हैं। तो अगर ये पाँच डिग्री के अंदर अंदर है तो इसके इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा जीवन में रहते हैं। ऐसी परिस्थिति के अंदर या तो जो भी नेटिव है वो अपने फादर से बहुत कम एज के अंदर सेपरेट हो जाता है, या तो वो दूर चला जाता है। और कई बार आपने सुना भी होगा, पहले के ज़माने में लोग बाग किसी का बर्थ हुआ किसी बच्चे का, तो उनके जो भी एस्ट्रोलॉजर पंडित होते थे वो बोलते थे कि इस बच्चे को, इस संतान को इनके पिता से दूर रखना, इनकी एज के लिए या इनकी आयु के लिए ये इतना अच्छा नहीं है। तो हम इसको ऐसे ही मान सकते हैं कि अगर ये बहुत क्लोज डिग्री पे होता है तो फादर की एज के लिए ये पॉजिटिव कॉम्बिनेशन नहीं होता, या तो फादर के साथ में कुछ मिसहैपनिंग या फिर फादर के करियर के अंदर बच्चे के तुरंत होने के कुछ समय बाद ही देखने को मिलता है, या फिर बच्चा किसी ना किसी आ, कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस बन जाते हैं फैमिली के अंदर कि बच्चा अपने फादर से कहीं दूर चला जाता है। पहली स्थिति तो ये हो गई। फिर उसके बाद में दूसरा जो सिचुएशन क्रिएट होती है ऐसे कॉम्बिनेशन के अंदर, अगर डिग्री क्लोज है या दूर भी है तो ऐसे लोग अपने डिसीजन खुद लेते हैं, वो कभी भी फादर का इंटरफेरेंस पसंद नहीं करते। इवन दूसरे लोगों का भी, जो भी उनसे बड़ी एज के लोग हैं, उनका इंटरफेरेंस उनको लाइफ में पसंद नहीं आता, वो खुद के डिसीजन खुद लेते हैं। ऐसे लोग अपनी शादी के अंदर भी बहुत स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेते हैं। ये एक तरीके से लव मैरिज का भी कॉम्बिनेशन बनाता है। ये अपनी सोसाइटी, अपने फादर, अपनी फैमिली से विपरीत जाके मैरिज करने में भी इनको कोई मतलब एक तरीके से अंदर से कुछ ऐसा डर जैसा या इनको कुछ शंका उत्पन्न नहीं होती या ये कुछ नेगेटिव नहीं सोचते, अगर इनको सही लगता है तो ये लोग कर लेते हैं।
और इसके अंदर आ, जैसे कि जो फादर की जो प्रॉपर्टी होती है उसको भी ये काफ़ी इनको झगड़ा करके या ऐसे सरकमस्टांसेस घर में रहते हैं कि प्रॉपर्टी को लेके फादर के और खुद के बीच में काफ़ी डिफरेंसेस इन लोगों में रहते हैं फादर की संपत्ति को लेकर। जब तक फादर के पास में ये रहते हैं, ये लोग अपने प्रोफेशन में राइज नहीं कर पाते, इनका भाग्य बहुत अच्छी तरीके से शाइन नहीं कर पाता। इनको ये रहता है कि जितना मैं काम करता हूँ मेरा भाग्य मेरे को सपोर्ट नहीं करता। ऐसी परिस्थिति में नेटिव को अपने फादर से दूर जाके रहना चाहिए। अगर वो दूर जाके रहेंगे तो उनका जो प्रोफेशन है वो राइज होगा। इवन फादर की हेल्थ में भी काफ़ी चेंजेस दिखेंगे और दोनों में एक प्यार भी बना रहेगा। अगर पास रहेंगे तो रोज के लड़ाई झगड़े जैसी परिस्थिति यहाँ पर बनी रहती है। सूर्य शनि का कॉम्बिनेशन अगर धन भाव में हो जाए किसी के, दूसरा भाव हो गया, अष्टम भाव हो गया, ग्यारहवां भाव हो गया, तो ये बहुत अच्छे धन के योग बनाता है। धन का तो बहुत अच्छा कर देता है, लेकिन फिर यही फादर के साथ में धन को लेकर, प्रॉपर्टी को लेकर वाद विवाद इन लोगों के चलते रहते हैं। फैमिली मैटर्स में ऐसा इंसान अपने फादर को हमेशा ब्लेम करता रहता है कि आपने फैमिली के लिए, हमारे लिए कुछ भी नहीं करा। और मन में भी उस इंसान के ये रहता है कि फादर को जो कुछ करना चाहिए था उन्होंने लाइफ में हमारे लिए वो सब चीज़ें नहीं करी है। तो सूर्य और शनि का कॉम्बिनेशन, क्योंकि दोनों ही शत्रु हैं एक दूसरे के, सूर्य और शनि, उनके आपस में एनर्जीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा फ्रेंडली नहीं है। अगर ये आ, ऐसा कॉम्बिनेशन अगर किसी के फर्स्ट हाउस में होता है, ऐसा इंसान बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक होता है, अपनी आ, मानसिक जो भी उसकी जो सिचुएशन होती है वो बहुत रिजिड होता है, मतलब उसके अंदर जल्दी से परिस्थिति के हिसाब से वो इंसान नहीं बदलता, उसकी वजह से भी उसको लाइफ में काफ़ी चैलेंजेस रहते हैं। कुछ ब्रेन से रिलेटेड फादर को प्रॉब्लम या खुद को प्रॉब्लम आ सकती है, जैसे कोई ट्यूमर हो गया या कुछ सर में हमेशा दर्द रहना, ये सब चीज़ें। अगर ये कॉम्बिनेशन टेंथ हाउस में फॉल हो रहा है तो फादर के प्रोफेशन के लिए नेगेटिव है या खुद के जातक के नेटिव के खुद के प्रोफेशन के लिए ये नेगेटिव है। जब ये लोग दूर दूर होंगे तो ही जो प्रोफेशन है वो राइज कर पाएगा। और अगर सेम प्रोफेशन में फादर के, अगर जो फादर प्रोफेशन कर रहे हैं, सेम अगर नेटिव भी उस प्रोफेशन में आ जाए तो क्लैशेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इवन वो क्लैशेस बढ़कर एक सामाजिक स्तर पे चले जाते हैं, लोग उन चीज़ों का फिर मजाक बनाते हैं, लोग उन चीज़ों को उनके मतलब उंगली दिखाते हैं। अगर ये सूर्य शनि दसवें घर के अंदर किसी के बैठे हैं और मतलब जो बच्चा है वो भी अगर सेम प्रोफेशन में है फादर के, तो ये नेगेटिव कॉम्बिनेशन हो जाता है। ऐसी स्थिति में भी नेटिव को कुछ अलग अपना प्रोफेशन फादर से दूर जाके अपना प्रोफेशन यहाँ पे करना चाहिए। सूर्य शनि का कॉम्बिनेशन दसवें घर में गवर्नमेंट से भी आपको कहीं प्रॉब्लम लेकर आ सकता है। इस स्थिति में अंदर आपको जो भी आपसे बड़े लोग हैं, जो भी आपसे मैच्योर हैं, सीनियर हैं, आपको उन लोगों का थोड़ा सा सीरियसली उन लोगों की बातें लेना चाहिए और उनका रिगार्ड भी करना चाहिए अपने कर्म स्थल के ऊपर। सूर्य शनि का कॉम्बिनेशन किसी के अगर चौथे घर में हो गया है तो यहाँ पे मदर के साथ में अलगाव की स्थिति, मदर के साथ में सेपरेशन, मदर के साथ में कॉन्फ्लिक्ट्स रह सकती है। मदर को लॉन्ग टर्म कोई डिजीज के भी यहाँ पे कॉम्बिनेशन बनते हैं, लेकिन ऐसे लोगों की प्रॉपर्टीज जो होती है वो मल्टीपल होती है। गाड़ी, व्हीकल, बाहर सोसाइटी के अंदर उन लोगों के फैमिली का नेम का, काफ़ी फैलाव में रहता है। तो इस तरीके से सूर्य और शनि का कॉम्बिनेशन हमारी जन्म पत्रिका में काम करता है। इसमें डिग्रीज भी देखनी पड़ती है। क्लोज डिग्री में मैलेफिक इंपैक्ट्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर ये डिग्रियां 15 डिग्री 20 डिग्री अगर क्रॉस कर गया है तो मैलेफिक इंपैक्ट थोड़े से डिक्रीज मतलब कम हो जाते हैं, लेकिन इम्पैक्ट फिर भी इन ग्रहों का रहता है। इसके लिए बहुत अच्छी रेमेडी अगर मैं बताऊं तो ऐसे लोगों को आ, सूर्य को जो है वो थोड़ा सा, क्योंकि सूर्य अग्नि प्रधान यहाँ पर मतलब आ, ग्रह है, अग्नि है इसके अंदर, तो यहाँ पे गेहूं का दान मंदिर के अंदर इन लोगों को तुला दान, मतलब जो इनका बॉडी वेट है उतना गेहूं इन लोगों को संडे के दिन मंदिर में दान करना चाहिए। तो कई सारे ऋणों से जो ये विगत जन्मों से लेकर आए हैं वो कहीं ना कहीं शांत होते हैं।